हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम भारतीय नदियों के तट पर स्थित शहरों के नाम जानेंगे और ये जो भी क्वेश्चन दिए हुए हैं इसमें सारे के सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये सभी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है जो कि पूछे गए हैं 2018 से 2022 के बीच में। तो चलिए हम इसको शुरुआत करते हैं और आप इसे ध्यान से समझें और इसे याद करें। आप चाहें तो इसे नोट्स भी बना सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। देखिए क्या दिया हुआ पहला क्वेश्चन की उस शहर की पहचान करें जो सरयू नदी के तट पर स्थित है। ऑप्शंस आपके दिए हुए हैं अयोध्या, भोपाल, कानपुर और हरिद्वार। सही उत्तर क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर है, देखिए अयोध्या जो है वो सरयू नदी के तट पर स्थित है। क्वेश्चन है कि मयूरद्वीप किस नदी पर स्थित है? आपके ऑप्शंस दिया हुआ है ब्रह्मपुत्र, यमुना, महानदी और गंगा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ब्रह्मपुत्र। जो मयूरद्वीप है वो ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि कोल्हापुर शहर निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे स्थित है? पंचगंगा दिया हुआ है और सरो दिया हुआ है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा पंचगंगा। क्वेश्चन नंबर फोर दिया हुआ है कि उज्जैन किस नदी के तट पर है? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं सरयू, सरस्वती, दिबांग और क्षिप्रा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा क्षिप्रा। इसे नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि विजयवाड़ा शहर इनमें से किस नदी के तट पर स्थित है? तो ये तो लगभग सभी जानते होंगे। इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा कृष्णा नदी के तट पर स्थित है ये विजयवाड़ा शहर। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है कि गुरुद्वारा पतालपुरी साहिब किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो क्या होगा? सतलुज नदी के तट पर स्थित है। देखिए यहाँ पे आपका आंसर दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि कोटेश्वर जल विद्युत परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो इसका सही उत्तर क्या होगा? ऑप्शन दिया हुआ है दामोदरी, गोमती, भागीरथी और कोसी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा भागीरथी। आप इसे नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्या दिया हुआ है कि मदुरै किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन दिया हुआ है संगीत, सिंधु, गोमती और वैगई। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा option number D, Vaigai. Next question क्या दिया हुआ है कि तिरुचिरापल्ली किस नदी के तट पर स्थित है? तो ऑप्शंस दिया हुआ है संगीत, सिंधु, गोमती और कावेरी। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, कावेरी, और आंसर फोर होगा इसका। आगरा किस नदी के किनारे पर स्थित है? आपके ऑप्शन दिए हुए हैं संगीत, यमुना, गोमती और वैगई। तो हम जानते हैं कि आगरा किस नदी के तट पर स्थित है? तो यमुना नदी के तट पर स्थित है। देखिए ऑप्शन नंबर क्या दिया हुआ है? टू दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है कि डिब्रूगढ़ किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शंस दिए हुए हैं ब्रह्मपुत्र, यमुना, झेलम और महानदी। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डिब्रूगढ़ ब्रह्मपुत्र नदी के तट पर स्थित है। अब अगला क्वेश्चन दिया हुआ है कि कटक किस नदी के तट पर स्थित है? कल ही हमने पढ़ा था और ये आज देखिए क्वेश्चन में पूछा भी है कि कटक किस नदी के तट पर स्थित है। तो हुगली, यमुना, झेलम और महानदी के तट पर किस नदी के तट पर स्थित है? तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, महानदी के तट पर क्या होगा? स्थित होगा। ये क्या दिया हुआ तेरह नंबर की, कोटा किस नदी के तट पर स्थित है?
देखिए ऑप्शन दिया हुआ है ब्रह्मपुत्र, सिप्रा, झेलम और चंबल। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, ये चंबल नदी के तट पर स्थित है, कोटा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या दिया हुआ है? जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? ऑप्शन दिया हुआ है सुवर्ण रेखा, पन्ना, कृष्णा, ब्यास। तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा सुवर्ण रेखा। तो जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? तो सुवर्ण रेखा नदी के तट पर स्थित है। देखिए आंसर वन दिया हुआ है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और भी हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय। और यदि आपने वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें।